हे गाईस वेलकम टू माई यूटूब चैनल एक्जाम सक्षा मेरा नाम है रोयर और आज मैं पढ़ाने वाला हूँ आप लोगों को मद्यप्रदेश की राजबवस्था पार्ट टू पार्ट बन में हमने देखा था मद्यप्रदेश की राजबवस्था और राजप्रदेश की राजबवस्था और राजप्रदेश की राजप्रदेश की राजबवस्था और राजप्रदेश की राजप्रदेश की राजप्रदेश की राजप्रदेश की राजप्रदेश की र ग्रूप में राजपाल की भूमिका होती है जैसा कि यहां लिखा है राजपाल के पास कुछ ऐसी सक्तियां और उसके कुछ ऐसे कारे हैं जो राजपाल के पास नहीं होते हैं जो राश्टपती के पास कुछ ऐसी हम कह सकते हैं पर्टिकुलर ऐसी सक्तियां उसके पास हैं जिन उसी प्रकार राज़पाल प्रदेश का सम्मेधाने क्रमुक होता है अब हम बात करेंगे ऐसी सक्तियां या कारेके बारे में जो केवल और केवल राष्टपती के अधीन होती हैं जैसे देश या प्रदेश में आपात काल की उद्गोशना करना एक केवल और केवल राष्टपती ही कर सकते हैं आपात काल सम्मेधान के अनुचेद 352, 356 और 360 के अंतरगत आता है नेक्स्ट युद्ध और सांती की उद्गोशना करना ये राष्टपती की हम सक्तियां के बारे में पढ़ रहे हैं इसमें हैं युद्ध और सांती की उद्गोशना करना नेक्स है कूट नीतिक सक्तियां और जो बिदेसी राजनाइक होते हैं उनको माननेता देना और अन देसों में जो भरतिय दूतावास इस्तित होते हैं बहां राजदूतों और राजणैकों की निपती करना भी राश्टपती का काम है। किसी भी व्यक्ति को अगर नत्युदंबी की सजा दी गई है, तो उसकी सजा पर खुनलवचार और उसकी सजा को माफ करने का अधिकार राश्टपती के पास होता है। राजपाल की निक्ति भी राश्टपती ही करते हैं जो हमने सक्तियों के बारे में पड़ा ए राश्टपती की सक्तियां थी अब हम देखेंगे कि भारतिय सम्मिधान के अनुसार राश्टपती को स्ववेग से कारे करने का अधिकार नहीं है राश्टपती अपने विवेक से किसी भी फैसले पर नहीं ले सकता है इसके अगर हम देखें कि राज़पाल को सम्मिधान ने सो विवेकी सक्तियां दी हुई है वह है बिना मंत्री परिशद और मुक्वंत्री की सलाह के कुछ फैसलों पर अपना निर्णय दे सकता है अगर हम नेक्ष देखें यहां लखा हुआ है कि राज़पाल को सम्मिधान ने सो विवेक से कुछ मामलों पर निर्णय करने का अधिकार दिया हुआ है अब देखेंगे हम मद्द्ध πरदेश के जो राज़पाल की सक्तियां और कार्र के बारे में सबसे पहले हम मद्यप्रदेश की राजपाल की करपालक सक्तियों के बारे में पढ़ते हैं तो राजपाल मद्यप्रदेश का सम्मेधान एक प्रमुख माना गया है इसका मतलब है कि मद्यप्रदेश में जो भी कारे होंगे जो भी योजनाय निकालनी जाएंगी जो भी नियुक्तियां होंगी यानि जो भी मद्धिप्रदे सरकार के जो भी कारपाले कारे होंगे वह राजजपाल के नाम से होंगे भले ही वास्तिविक रूप से मुख मंत्री और मंत्री परिश्वद वो कारे कर रहे हो लेकिन सम्मेधानिक रूप से उन पर हस्ताक्षर और राजजपाल का नाम ही लिखा जाएगा हम देखें राजपाल, राजजपाल की सरकार के सभी कारियों उनके आवंटन प्रिक्रियाओं के निर्धारन के सम्मन्द में भी निनने लेता है किसी भी मंत्रियों की नियुक्ति, मुख मंत्री की नियुक्ति, महादिवक्ता की नियुक्ति, नियायदिशों की नियुक्ति ये सब राजपाल के द्वारा ही की जाती है यहां लिखा हुआ है मुख मंत्री और अन्न मंत्रियों की नियुक्ति करना अब राज्य के महादिवक्ता की नियुक्ती भी राजपाल के द्वारा और साथ ही अन्न पदों पर नियुक्ती भा उनको हटाने का अधिकार भी राजपाल को है यहां हमें एक बात याद रखनी है कि जो मद्यप्रदेश लोक सेवा आयोग उसके सदस्यों की नियुक्ती तो राजपाल कर सकते हैं लेकिन उनको हटाने का अधिकार केवल और केवल राश्टपती के पास है अब हम बात करते हैं राजपाल की विधाई सकतियों के वारे में मद्यप्रदेश विधान सवा का शत्र आहूत करना शत्र आवशान करना और विधान सवा का विगटन करना राजपाल के अंदर नहत है राजपाल जो विधान सवा को प्रारम करवाएगा राजपाल विधान सवा के शत्र का अंतिम करवाएगा और जो विधान सवा का जैसे राजपाल को कुछ सासन में ऐसी गड़वडियां पता चलती हैं कि सासन समिधान के अनुरूप नहीं चल रहा है तो राजजपाल ऐसी इस्तिती में बिधानसवा को भंग भी कर सकता है अब राजजपाल के पास अध्यादेश जारी करने की सक्ति भी होती है याद रखना है अध्यादेश से सम्मंधित आर्टीकल 213 है इस आर्टीकल को हमें याद रखना है अब हम देख लेते हैं अध्यादेश क्या होता है तो जब समिधान का सत्र ना चल रहा हो और कोई नियम बनाने की आवशक्ता पड़ी हो तो इस इस्तिती में राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकते हैं यह अध्यादेश 6 महीने तक तो लागू रहेगा उसके बाद जब विधानसभा का शत्र प्रारम होगा तो विधानसभा भवन में इसको रखा जायेगा और यदि विधानसभा से भी यह पारत हो जाता है तो फिर यह कानून बन जाएगा बिधान सबा में एक आंगल भारती सदस्की निउप्ति भी राज़पाल के द्वारा ही की जाती थी लेकिन अभी 2020 में आंगल भारती सदस्की निउप्ति अब बन हो चुकी है अब हम देखेंगे राज़पाल की वित्तिय सक्तियों के बारे में राज़िपाल प्रदेश के बारसिक वित्तिय विब्रण जिसे हम आमभासा में बजट कहते हैं उसको विधानसभा में रखवाता है जो मद्धिप्रदेश के विधानसभा में रखवाता है वो जो बजट होता है वो विधानसभा में प्रस्तुत करते हैं लेकिन रखवाने का काम राजजपाल करते हैं। को निकाल सकते हैं बाद में इससे संच निधी के द्वारा फिर से इसमें जमां करा दिया जाते हैं आकस्मिक्त निधी से संबंदित आर्टिकल 266 है याद रखना 266 संच निधी से संबंदित है नेक्स्ट हम देखेंगे राजजपाल की नैक सक्तियों के बारे में तो रखना है कि अगर किसी बक्ति को म्रत्यु दन्न मिला है तो उस म्रत्यु दन्न को यह चमा नहीं कर सकते हैं यह सक्ति केबल और केबल राश्टपती के पास है या फर किसी सेना नियालय ने कोई दन्न दिया है तो उसको भी माफ करने कातिका राजपाल के पास नहीं है इसके राज्जपाल राश्टपती को सूचना दे दे या फिर राश्टपती को यह ज्यात हो जाए कि मद्यप्रदेश में या किसी भी राज्ज में समीधान के अनुसार सासन नहीं चल रहा है तो इस इस्तिती में राज्जपाल की प्रामस से राश्टपती राश्टपती सासन लग आने से जो रजगी कालपालेक सक्तियां हैं वो राश्टपती के अधिन हो जाती हैं और साथी साथ विधान सभावी भंग हो जाती हैं अब हम देखेंगे कि निया अधिसों की नियुकती कैसे होती हैं तो अनुच्छे इसके लिए हमें अनुच्छे 277 के अंतरगत जो राश्टपती करते हैं और इसके बाद हमें याद रखना है कि जो अनुच्छे 233 है उसके अनुच्छाम मद्यप्रदेश में जो जिला निया अधिस हैं तो जिला निया अधिसों की नियुकती हाई कोट के परामर्स से राजपती के द्वारा की जाती है इसके अलावा इसनेक आयोगों और समीतियों की रिपोर्ट विधान सभा के पटल पर रखवाने का काम करता है जैसे की राजवित आयोग नियंतरक और महालेखा परिशक की रिपोर्ट आदी राजवित आयोक का गठन भी राज़पाल के द्वारा ही किया जाता है इसका राजवित आयोक से सम्मंदित आर्टिकल है 243 इसको हमें अच्छे से याद रखना है इसके बाद हमने जैसे वात की थी राज़पाल की 100 विबे किये सक्तियों के बारे में तो हम देखनगे कि राज्य में अगर संम्मेदानिक तंत्र की विफलता के संबंद में राश्पती को परामर्ष देगा जिसके बाद राश्पती, राश्पती सासन लगा देते हैं तो एभी सौबबे किये सकती है इसके लिए राजपाल को मुकमंत्री या अन्नमंत्री करना है तो उसको सुईकार करना आश्विकार करना और पुनर्बचार के लिए रखना ये सब राजजपाल की सो बिवे के सक्तिया हैं इसके लिए उन पर कोई दवाब नहीं डाला जाएगा रश्ट अब हम देखेंगे कि विधान सभा में बहुमत की पहचान यदि नवगटि बहुमत प्राप्तिन नहीं है तो सरकार बनाने के लिए जो जिस भी पार्टी को आमंतरत करना है वो राजजपाल के अधिकार में है राजजपाल जिस पार्टी को चाहेगा आमंतरत करना उसे कर सकता है यदि प्रदेश की सरकार ने बहुमत का समर्थन खो दिया है और फिर बिर भी मंत्री परिशत त्यागपत्र देने के लिए तैयार नहीं है तो इस इस्तिती में राज़पाल उनको वरखास्त कर सकता है और साथी साथ बिधान सवा भंग कर सकता है थेंक यू आज के इस सेशन में हमने देखा राजजपाल की सक्तियों के बारे में हमने जाना उनकी विधाई सक्तियां, वित्य सक्तियां, न्याएक सक्तियों के बारे में और राश्ट्पती सासन से संबंधित प्रावधान देखा कुछ अनुच्छे देखे जिनको हमें अच्छे से याद रखना है अब हम बात करेंगे अंगले सेसन में